आगामी जुलाई 2024 से लागू होने वाले नए आपराधिक कानून पर एक व्यापक प्रशिक्षण सह संवेदीकरण कार्यक्रम प्रदान करने के लिए नवा रायपुर स्थित हिदायतुल्ला नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी ने chattisgarh राज्य पुलिस विभाग के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। इस दौरान समझौता ज्ञापन का आदान प्रदान एचएनएलयू के कुलपति प्रोफेसर डॉक्टर वीसी विवेकानंदन और chattisgarh के डीजीपी अशोक जुनेजा के बीच किया गया। इस खास मौके पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने अपने संबोधन के दौरान आज के दिन को chattisgarh के ऐतिहासिक दिन बताया। उन्होंने कहा कि नवीन कानून बनाने की समिति के अध्यक्ष रणबीर सिंह ने कानून को लेकर हमारी चर्चा चल रही है। नया कानून सुशासन का परिचय देने में बेहतरीन साबित होगा। हमारी पुलिस अब नए कानूनों का परिपालन करेगी।
सर, औपनिवेशिक कानूनों में बदलाव, भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय दंड संहिता 1860 के स्थान पर भारतीय न्याय संहिता को अधिसूचित किया गया। भारतीय दंड संहिता की 511 धाराओं के स्थान पर अब तीन सौ अट्ठावन धाराएँ हैं तथा 23 अध्याय के स्थान पर 20 अध्याय हैं। भारतीय नागरिक सुरक्षा 2023, भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के स्थान पर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 को अधिसूचित किया गया, जिसमें चार सौ चौरासी धाराओं के स्थान पर 531 धाराएँ हैं तथा सैंतीस अध्याय के स्थान पर उनतालीस अध्याय हैं। भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1972 के स्थान पर भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 को अधिसूचित किया गया, जिनमें एक सौ सड़सठ धाराओं के स्थान पर 170 धाराएँ हैं तथा 11 अध्याय के स्थान पर 12 अध्याय हैं। नेक्स्ट सर, डीजीपी कॉन्फ्रेंस जो जनवरी में हुई थी सर, उसके अंदर माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा उद्बोधन में दिए गए कुछ निर्देश इस संबंध में इस प्रकार हैं सर। सदियों से चले आ रही औपनिवेशिक कानूनों में बदलाव किया गया है। नए कानूनी प्रावधान अपराधी को दंड देने के साथ साथ पीड़ित को न्याय देने की भावना से बनाए गए हैं। नवीन न्याय संहिता में महिला एवं बच्चों को न्याय एवं सुरक्षा में प्राथमिकता दी गई है। नवीन कानून गहन और दूरदर्शी दूरदर्शी कल्पना का परिणाम है। यह अंग्रेजों के समय से चली आ रही अव्यवस्था, व्यवस्था और कानूनों में परिवर्तन का समय है। आप भी परिवर्तन के साक्षी होंगे। नई स्फूर्ति के साथ इस कानून को लागू किया जाना है। नए कानून आज से सामाजिक मूल्यों एवं आकांक्षाओं के प्रतिनिधित्व करते हैं। और सर, गणतंत्र दिवस समारोह 2024 पर हमने इस नवीन कानून के, के प्रावधानों का काफ़ी वृहद रूप से सर सभी जिलों में और रेंज हेडक्वार्टर में इसका प्रचार प्रसार किया था। कुछ उसके सर ग्लिम्पसेस मैं आपको दिखाना चाहूँगा सर। इसमें हमारे।
वो कानून जो ब्रिटेन की संसद में पारित हुए थे और हम पर लागू हुए थे, उन कानूनों को खत्म करके अभी नए कानून जो हमारे देश की संसद में पारित होंगे और आत्मार्पित हम करेंगे, उन कानूनों के निर्माण के लिए जो सरकार द्वारा गठित समिति थी उसके अध्यक्ष प्रोफेसर रणबीर सिंह जी हम सब के बीच उपस्थित हैं। ये बड़ा ही गर्व का विषय है। मैं सोचता हूं कि ऐसे कानूनों के आ, मतलब आ, लेखन में, उसके निर्माण में जो व्यक्ति लगे हों और वो हम सबके बीच हों। मुझे बहुत दुख हुआ अभी ये जानकर कि एक घंटे से ऐसे सेशन चल रहे थे जिसमें प्रश्न उनसे पूछे जा रहे थे, वो बता रहे थे उसके बारे में। मुझे खेद हुआ, मतलब मैं मैं उपस्थित नहीं रह पाया, मैं समझ नहीं पाया। मैं हृदय से उनका अभिनंदन करता हूं chattisgarh में और आग्रह करता हूं आग्रह करता हूं कि वो फिर से chattisgarh में और समय दें, कुछ और स्थानों पर उनका प्रवास हो, जिससे ये नए कानून जो दंड से न्याय की तरफ हमारा।
आज का ये दिन chattisgarh के लिए एक ऐतिहासिक दिन होगा, क्योंकि नए कानून को लागू करने के लिए एमओयू ये हो रहा है और ये जानकर बड़ी प्रसन्नता हुई जो इस नए कानून के ड्राफ्ट समिति के अध्यक्ष द्वारा कि हमारा स्टेट पूरे देश में पहला स्टेट बन रहा है जो इस दिशा में सबसे पहले कदम उठा रहा है। और आज के इस एमओयू समारोह में हम लोगों के बीच हमारे chattisgarh सरकार के युवा और कर्मठ उप मुख्यमंत्री और गृह मंत्री श्री विजय शर्मा जी और नवीन आपराधिक कानूनों के निर्माण हेतु केंद्रीय गृह मंत्रालय भारत सरकार द्वारा गठित समिति के सम्माननीय अध्यक्ष प्रोफेसर रणबीर सिंह जी, हिदायतुल्ला राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय chattisgarh नवा रायपुर के कुलपति प्रोफेसर वीसी विवेकानंद जी, मुख्य सचिव अच्छा नहीं पुलिस महानिदेशक श्री अशोक जुनेजा जी, अपर मुख्य सचिव श्री मनोज पिंगुआ जी, कार्यक्रम में उपस्थित पुलिस विभाग के समस्त अधिकारीगण एवं हिदायतुल्ला राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय के समस्त प्राध्यापकगण, ये बड़े प्रसन्नता का विषय है कि आज नए कानूनों के संबंध में chattisgarh पुलिस और हिदायतुल्ला राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय के मध्य एमओयू हो रहा है। इस एमओयू के अंतर्गत नए कानूनों के क्रियान्वयन के संबंध में पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों के प्रशिक्षण की भी व्यवस्था की गई है। यह एमओयू chattisgarh में सुशासन और कानून व्यवस्था का राज सुनि अंग्रेजों का बनाया हुआ पुराना कानून अभी तक चला चला आ रहा था, लेकिन हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के सोच के अनुसार ये जो दंड संहिता जो बना था अंग्रेजों का, वो दंड संहिता को न्याय संहिता, दंड संहिता से न्याय संहिता की ओर ले जाने के लिए नया कानून बनाया गया है। और आज एमओयू था यहाँ पर पुलिस डिपार्टमेंट और अपना जो हिदायतुल्ला विधि विश्वविद्यालय है उनके साथ में। अब बहुत सारे नए कानून बने हैं तो पुलिस को उसका प्रशिक्षण भी जरूरी है और ये प्रशिक्षण देने का काम हमारे हिदायतुल्ला विधि विश्वविद्यालय के प्रोफेसर्स करेंगे, तो उसी का आज एमओयू था और इस नए कानून से बहुत लोगों का भला होगा।